Number 30, if a quadratic polynomial f of x is not factorizable into linear factor then it's it has no real zero, true or false. कह रहा है यदि कोई क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है और अगर वह फैक्टराइज नहीं हो पा रहा है लीनियर फैक्टर में तो क्या उसका एक भी रियल जीरोज नहीं होगा। जैसे आप देखिए एक पॉलिनोमियल है x square minus five x plus seven, अब आप इसको फैक्टराइज करके देखिए ये फैक्टराइज होगा ही नहीं, और जब ये फैक्टराइज होगा ही नहीं तो फिर इसका जीरोज निकलेगा कहाँ से, एक भी जीरोज नहीं निकलेगा। तो ये जो बोला है कि इसका एक भी नो रियल जीरोज होगा, तो ये बिल्कुल सही बात है, ये ट्रू हो जाएगा। उसके बाद question number 31, if the graph of quadratic polynomial a x square plus b x plus c cuts negative direction of y axis then what is the sign of c. यहाँ पे देखिए कह रहा है कि ये जो ग्राफ है, ये पॉलिनोमियल है, वो वाई एक्सिस को निगेटिव डायरेक्शन में कट कर रहा है। जैसे आपको पता होना चाहिए क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जो ग्राफ होता है वो पैराबोलिक होता है, मतलब या तो इस तरीके से या फिर इस तरीके से होगा। तो यहाँ पे देखिए ये बोला था कि ये ग्राफ जो कट कर रहा है वाई एक्सिस को नेगेटिव डायरेक्शन में, तो यही आपका वाई एक्सिस है और नेगेटिव डायरेक्शन यहाँ पे इधर होता है, that means ये ग्राफ ऐसा कुछ कट कर रहा होगा इस तरीके से। यहाँ पे देखिए वाई एक्सिस को नेगेटिव डायरेक्शन में कट कर दिया। अब आप बताइए ये वाई एक्सिस को जब कट करा तो वाई एक्सिस पे एक्स कोऑर्डिनेट जीरो होता है। यहाँ पे लिखिए at y axis x equal to zero, और आपका जो ग्राफ है f of x equal to a x square plus b x plus c का, इसी का ग्राफ है ये। अब यहाँ पे देखिए एक्स का वैल्यू जीरो है तो यहाँ पे जीरो पुट करिए, तो ये हो जाएगा f of zero equal to ये हो जाएगा जीरो और ये भी हो जाएगा zero into b zero plus c, तो ये हो जाएगा एफ ऑफ जीरो। और यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान दीजिए, जो फंक्शन होता है, जैसे कोई ग्राफ एफ ऑफ एक्स है, जैसे पॉलिनोमियल यदि एक्स के टर्म में लिखा होता है तो इसको एफ ऑफ एक्स लिखा जाता है और इसको एफ ऑफ एक्स को वाई भी लेट किया जाता है, ठीक है। कोई फंक्शन यदि एफ ऑफ एक्स के टर्म में है तो उसको वाई भी लेट किया जाता है, तो यहाँ पे f of x equal to y हो जाएगा। ये आपको इलेवेंथ क्लास में पढ़ना है पूरे डिटेल में, तो अभी आप ध्यान रखिएगा कि एफ ऑफ एक्स को वाई भी लेट किया जाता है। तो यहाँ पे डायरेक्ट एफ ऑफ एक्स की जगह वाई पुट करिए और एक्स की जगह जीरो पुट करिएगा तो जीरो प्लस जीरो और यहाँ पे सी रहेगा, तो ये हो जाएगा वाई इक्वल टू सी।
अब यहाँ पे देखिए बाई का जो वैल्यू है वो निगेटिव है, यहाँ पे निगेटिव डायरेक्शन का बात हुआ है तो बाई का जो वैल्यू है वो निगेटिव है। तो जब बाई का वैल्यू निगेटिव है तो वो जीरो से क्या होगा, छोटा होगा। जितना भी निगेटिव वैल्यू है सारा जीरो से छोटा। अब बाई इक्वल है सी के, तो यहाँ पे सी पुट करिए बाई के जगह, तो सी भी लेस देन जीरो हो जाएगा। तो अब जब सी का वैल्यू जीरो से छोटा हो गया तो सी का साइन क्या होगा, निगेटिव होगा। तो यहाँ पे लिखिए so the sign of c equal to negative. Question number 32, if graph of quadratic polynomial ax square plus bx plus c cuts positive direction of y axis, यहाँ पे y axis को पॉजिटिव साइड में काट कर रहा है, तो कह रहा what is the sign of sign c, what is the sign of c, c का साइन क्या होगा। यहाँ देखिए पॉजिटिव डायरेक्शन में कट गया है, मतलब ऊपर कहीं कट किया होगा, डेट मीन्स ये ग्राफ इस तरीके से कुछ होगा और यहाँ पे पॉजिटिव डायरेक्शन में कट किया है। तो आपको पता है वाई एक्सिस पे एक्स जीरो होता है, at y axis x equal to zero, और ये f of x equal to दे रखा है a x square plus b x plus c. यहाँ पे एफ ऑफ एक्स को बाई लेट कर लीजिए और यहाँ पे एक्स की जगह जीरो पुट करिए, तो ये हो जाएगा zero plus zero plus c, ये हो जाएगा बाई इक्वल टू सी। अब यहाँ पे देखिए चूँकि बाई का जो वैल्यू होगा, यहाँ पे बाई पॉजिटिव डायरेक्शन में कट करा बाई को, तो बाई का जो भी वैल्यू होगा वो प्लस होगा, मतलब जीरो से बड़ा होगा। जितना भी पॉजिटिव वैल्यू है वो जीरो से बड़ा होगा। अब बाई इक्वल है सी के, तो यहाँ पे सी पुट करिए, तो सी का भी वैल्यू क्या होगा, जीरो से बड़ा होगा। डेट मीन सी का जो साइन होगा वो पॉजिटिव होगा। The sign of c equal to positive. Question number 33, if f of x is a polynomial such that f of a into f of b less than 0, then what is the number of zeros lying between a and b? कह रहा है कि f of x एक पॉलिनोमियल है, इस प्रकार है कि f of a और f of b को जब मल्टीप्लाई करते हैं तो उसका वैल्यू जीरो से छोटा आता है। तो बोल रहा है कि a और b के बीच कितना जीरो लाई करेगा। जैसे पहले एक चीज़ बताइए, जैसे दो नंबर को मल्टीप्लाई करना और दोनों का वैल्यू जो आएगा वो जीरो से छोटा आना चाहिए। जैसे 2 और 3 को मल्टीप्लाई करिए, अगर दोनों नंबर पॉजिटिव में रहेगा तो इसका वैल्यू कभी भी जीरो से छोटा हो ही नहीं सकता। यहाँ पे आ जाएगा 6, जो कि जीरो से छोटा नहीं है। तो और अगर जो दोनों वैल्यू पॉजिटिव रहेगा तब भी पॉसिबल नहीं है, और अगर दोनों वैल्यू निगेटिव रहेगा तब भी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि यहाँ पे भी मल्टीप्लाई करके 6 ही आ जाएगा। तो ये दोनों केस तो होगा नहीं। तो आपके पास दो केस बचा, एक है कि पहले या तो इसको माइनस कर दीजिए या फिर इसको माइनस कर दीजिए, मतलब एक नंबर को नेगेटिव रखना होगा और एक नंबर को पॉजिटिव रखना होगा, तभी इसका जो वैल्यू आएगा वो हमेशा जीरो से छोटा आएगा।
तो यहाँ पे भी बोल रहा था कि f of a into f of b less than zero, इसका मतलब एक पॉजिटिव होगा तो एक निगेटिव होगा, या फिर ये वाला निगेटिव होगा तो फिर ये पॉजिटिव होगा। इस तरीके से दो केस होगा। ये हो गया केस वन और ये हो गया केस टू। यहाँ पे आप कोई भी केस लीजिए, हम केस वन पे चेक कर रहे हैं। वेन यहाँ पे देखिए, when f of a is positive और f of b is negative. तो अब बताइए जब एफ ऑफ ए पॉजिटिव है तो इसका जो वैल्यू आएगा वो जीरो से क्या आएगा, बड़ा आएगा, और एफ ऑफ बी क्या है, निगेटिव है, तो इसका जो वैल्यू आएगा वो जीरो से छोटा आएगा। अब यहाँ पे देखिए ग्राफ पे मान लीजिए दो पॉइंट है, यहाँ पे ए है और यहाँ पे बी है। अब जैसे इस पॉलिनोमियल जो दे रखा था एफ ऑफ एक्स, अगर इसमें एक्स के जगह ए पुट करिएगा तो एफ ऑफ ए आ जाएगा, और एफ ऑफ ए का जो वैल्यू आ रहा है वो जीरो से बड़ा आ रहा है। जीरो से बड़ा आने का मतलब क्या है, ये ऊपर कहीं पे भी होगा इसका पॉइंट, जीरो से बड़ा का मतलब ऊपर कहीं पे होगा पॉइंट। तो ये हो गया, ऊपर कहीं पे भी आप ले लीजिए, जैसे सपोज मान लीजिए यहाँ पे ले लिए एफ ऑफ ए, और एफ ऑफ बी यहाँ पे एक्स के जगह जब बी डालिएगा तो एफ ऑफ बी का जो वैल्यू आएगा वो जीरो से छोटा आ रहा है, तो जीरो से छोटा का मतलब कहीं नीचे पे कहीं होगा, इस तरीके से। तो ये हो गया आपका एफ ऑफ ए, ये हो गया एफ ऑफ बी। अब दोनों को मिलाइए, तो अब दोनों को जब मिलाइएगा तो एक्स एक्सिस को कम से कम एक पॉइंट पर तो कट करबे करेगा, अधिक से अधिक कितनों कर दे, लेकिन कम से कम ये दोनों मिलेगा तो एक पॉइंट पे तो कट कर ही सकता है। तो जब एक पॉइंट पे कट करेगा तो इसका कम से कम एक जीरो तो होगा ही होगा। That means ये हो जाएगा एटलीस्ट वन जीरो। यहाँ पे देखिए अधिक से अधिक भी हो सकता है, जैसे यहाँ पे ए है और यहाँ पे बी है, और यहाँ पे कोई पॉइंट है एफ ऑफ ए और यहाँ पे एफ ऑफ बी है। अब जैसे यहाँ पे देखिए ये यहाँ से कर्व आया और यहाँ से मुड़ गया, फिर यहाँ से आया, फिर यहाँ से मुड़ गया, फिर यहाँ से मुड़ के उसके बाद यहाँ पे टच हुआ। तो अब देखिए यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पे एक से एक को पाँच जगह पे टच कर दिया, तो यहाँ पे मैक्सिमम पाँच जीरोज हो जाएगा। तो वही बोल रहा था कि कम से कम ए और बी के बीच कितना जीरोज होगा, तो एक जीरो तो होगा ही होगा, अधिक से अधिक कितनों भी हो सकता है, लेकिन कम से कम एक तो होगा ही होगा। Question number thirty four, if f of x equal to x cube plus x square minus a x plus b is divisible by x square minus x, write the values of a and b. करा है कि यदि ये polynomial x square minus x से डिविजिबल हो तो ए और बी का वैल्यू बताइए। तो पहले आप डिवाइड करिए, तो यहाँ पे लगाइए एक्स बार में लगेगा तो ये हो जाएगा x cube minus x square, ये प्लस ये माइनस, ये तो कट जाएगा, तो ये हो जाएगा two x square minus a x plus b. अब लगाइए टू बार में, तो ये हो जाएगा two x square minus two x, ये प्लस ये माइनस, ये कटेगा। यहाँ पे एक्स कॉमन लीजिए तो ऊपर में बचेगा माइनस ए और नीचे में प्लस टू और प्लस बी, तो यहाँ पे रिमाइंडर आ जाएगा ये वाला टर्म। और जबकि क्वेश्चन में क्या बोला था कि एफ ऑफ एक्स है जो एक्स स्क्वायर माइनस एक्स क्या है, डिविजिबल है, और यदि कोई नंबर दूसरे नंबर से डिविजिबल होगा तब तो रिमाइंडर जीरो आएगा। जैसे टू ये फोर टू से डिविजिबल है, तो जब फोर टू से डिविजिबल है तो यहाँ पे रिमाइंडर क्या आएगा, जीरो आएगा। तो यहाँ भी बोला कि एफ ऑफ एक्स है जो एक्स स्क्वायर माइनस एक्स से डिविजिबल है, तो यहाँ पे भी रिमाइंडर कितना आएगा, जीरो। और जबकि यहाँ पे रिमाइंडर आया था इतना, इसका मतलब जीरो इसके इक्वल होगा, तो दोनों को इक्वल करिए, तो ये हो जाएगा x into minus a plus two plus b equal to zero. तो ये हो जाएगा x minus a plus two plus b, इसको लिखिए एक्स के फॉर्म में, तो ये हो जाएगा जीरो एक्स प्लस जीरो। अब कंपेयर करिए एक्स वाले को एक्स के साथ, तो ये हो जाएगा x into minus a plus two equal to zero x, x से एक्स कटेगा तो minus a plus two equal to zero, तो ये हो जाएगा ए इक्वल टू टू। और यहाँ से कांस्टेंट को कंपेयर करिए कांस्टेंट के साथ, तो बी इक्वल टू जीरो, तो ए का वैल्यू आएगा टू और बी का वैल्यू आएगा zero. Question number thirty five, if fourth degree polynomial is divided by a quadratic polynomial write the degree of the remainder. कहता है यदि फोर्थ डिग्री पॉलिनोमियल को यदि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर का डिग्री क्या आएगा। दैट मीन्स मान लीजिए यहाँ पे फोर्थ डिग्री वाला पॉलिनोमियल है और यहाँ हम लोग क्वाड्रेटिक से इसको डिवाइड करें तो वो रहा है कि रिमाइंडर का डिग्री क्या आएगा। तो यहाँ पे एक चीज़ बताइए, ये जो बीच में रहता है उसको पी ऑफ एक्स बोलते हैं, तो degree of p of x ये आ जाएगा फोर, और जो इससे डिवाइड करते हैं वो जी ऑफ एक्स होता है, तो यहाँ से जी ऑफ एक्स का डिग्री आ जाएगा टू। हमसे पूछा है रिमाइंडर का डिग्री, तो यहाँ पे एक चीज़ बताइए, जो रिमाइंडर होता है वो greater than equal to zero होता है और less than g of x, तो ये हो जाएगा remainder greater than equal to zero less than g of x two है तो टू आएगा। तो यहाँ पे आर का पॉसिबल वैल्यू एक जीरो आएगा और एक वन आएगा। तो यहाँ पे आप इसको बोल सकते हैं लेस देन और equal to one, less than और इक्वल टू वन। जैसे जीरो और वन तो लेस देन और इक्वल टू वन, यानी या तो वन के इक्वल या उससे छोटा, तो दो के साथ है ना, एक जीरो और एक वन, वन के इक्वल भी है और वन से छोटा, डेट मीन जीरो भी आ जाएगा इसमें। तो इस तरीके से आप इसको लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स करा the graph of the polynomial f of x equal to इतना is shown below, write the sign of a and b square minus four a c.
तो देखिए यहाँ पे इस क्वेश्चन को बनाने से पहले ग्राफ का प्रॉपर्टी समझिए। जैसे मान लीजिए f of x equal to a x square plus b x plus c है, और जब ए ग्रेटर देन जीरो हो, ए का मतलब ये वाला हुआ, मतलब ये पॉजिटिव रहना चाहिए। और कभी-कभी आप देखते होंगे माइनस टू एक्स स्क्वायर या माइनस एक्स स्क्वायर भी रहता है, मतलब नेगेटिव भी रहता है। तो जब ए का वैल्यू जीरो से बड़ा है, मतलब पॉजिटिव है, तो ये जो ग्राफ होगा वो ऊपर की ओर खुलेगा इस तरीके से। और ऊपर की ओर खुलेगा तीन केस होता है। एक केस में ये एक्स एक्सिस को दो जगह टच करेगा, देखिए इसमें, और एक केस है जिसमें एक्स एक्सिस को टच करते हुए निकल जाएगा, और एक केस में ये टच ही नहीं करेगा। तो ये तीन केस हो गया। और जब ए का वैल्यू जीरो से छोटा हो तो ये नीचे की ओर खुलेगा, यहाँ भी ये एक्स एक्सिस को दो बार टच करेगा, यहाँ भी एक बार और एक बार भी नहीं। तो पहले ये दोनों को आप समझ लीजिए, जब ए का वैल्यू जीरो से बड़ा हो और जब ए का वैल्यू जीरो से छोटा हो, तो इस तरीके से ग्राफ बनेगा। यहाँ पे तीन केस आता है। केस वन में देखिए, यदि कोई ग्राफ एक्स एक्सिस को दो जगह पे टच कर रहा हो और दो डिफरेंट डिफरेंट जगह, जैसे इसमें देखिए एक यहाँ पे एक यहाँ पे, इसमें भी देख रहे होंगे एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, तो ये हम दोनों ग्राफ में देख रहे हैं कि ये जो ग्राफ है वो एक्स एक्सिस को दो जगह पे टच कर रहा है। तो इसमें देखिए ये ऊपर की ओर ओपन हो रहा है तो ए का वैल्यू जीरो से बड़ा होगा, और ये नीचे की ओर ओपन हो रहा है तो ए का वैल्यू जीरो से छोटा हो जाएगा। उसके बाद यहाँ ये दो जगह पे टच किया तो इसका दो रियल रूट आएगा, वो भी डिफरेंट वाला, ठीक है। तो इसका इसमें भी ये दो जगह डिफरेंट डिफरेंट जगह पे टच किया तो इसका भी दो रियल रूट आएगा, वो भी डिफरेंट। तो वहीं यहाँ पे लिखे हैं दो डिस्टिंक्ट रियल रूट्स। और जब दो डिस्टिंक्ट रियल रूट आता है तो यहाँ पे b square minus four a c का वैल्यू जो आता है वो जीरो से बड़ा होता है। इसको आप याद रखिएगा, जैसे ही दो डिस्टिंक्ट रियल रूट आएगा तो b square minus four a c का वैल्यू जीरो से बड़ा आएगा। ये आपका चैप्टर फोर क्वाड्रेटिक इक्वेशन में भी पूरे डिटेल से पढ़ना है, यहाँ पे आप सिर्फ याद कर लीजिए। अब बी ए सी ये सब क्या होता है तो ये समझ लीजिए, जैसे x square plus b x plus c, तो यही ये बी है, ये ए है, ये सी है, यही सब इसका वैल्यू होता है बी ए सी का। केस टू समझिए, जब कोई ग्राफ एक्स एक्सिस को सिर्फ और सिर्फ एक जगह पे टच कराओ, या तो ऊपर की ओर या तो नीचे की ओर, तो यहाँ पे जो ए का वैल्यू आएगा वो ऊपर की ओर ओपनिंग है तो ग्रेटर देन जीरो होगा, ये नीचे की ओर ओपनिंग है तो लेस देन जीरो होगा। और यहाँ पे अगर एक जगह पे टच करो तो यहाँ पे दो इक्वल और रियल रूट आता है, मतलब इसका जो भी रूट निकलेगा वो दोनों इक्वल रहेगा, जैसे one by two, one by two या माइनस थ्री माइनस थ्री, इस तरीके से जो भी निकले वो इक्वल आएगा। और जब इक्वल आएगा तो b square minus four a c का वैल्यू जीरो के इक्वल रहेगा। तो ये कंडीशन आपको याद रखना है। और केस थ्री, जब ये एक्स एक्सिस को टच ही ना करे, जैसे ये एक देखिए ऊपर की ओर ओपनिंग हो रहा बिना टच किए हुए, यहाँ देखिए नीचे की ओर ओपनिंग हो रहा ये भी बिना टच किए हुए, तो इसमें तो हो जाएगा ए ग्रेटर देन जीरो और ये हो जाएगा यहाँ पे ए लेस देन जीरो। अब बताइए जब एक्स एक्सिस को टच ही नहीं किया तो इसका एक भी रूट नहीं निकलेगा, क्योंकि जितना बार टच करेगा उतना रूट आएगा। ये एक बार भी टच ही नहीं किया तो इसका एक भी रूट नहीं आएगा, नो रियल रूट। और जब इसका एक भी रूट नहीं आता है तो इसको बोलते हैं b square minus four a c का जो वैल्यू आएगा वो लेस देन जीरो आएगा, मतलब जीरो से छोटा होगा। तो इस तरीके से आप ग्राफ को याद रखिएगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स में बोल रहा था कि एफ ऑफ एक्स का ग्राफ नीचे दे रखा है, यहाँ पे बोला था कि ए का साइन क्या आएगा और b square minus four a c का साइन क्या आएगा। तो देखिए ग्राफ ऊपर की ओर ओपनिंग हो रहा है तो जो ए आएगा वो ग्रेटर देन जीरो होगा, मतलब ए का साइन पॉजिटिव होगा। उसके बाद ये देखिए दो डिस्टिंक्ट डिस्टिंक्ट जगह पे टच करा है, मतलब दो डिफरेंट जगह पे टच करा है, तो इसका दो रियल रूट आएगा, वो भी डिफरेंट। तो अभी आपको सिखाएंगे कि जब रियल रूट के केस में b square minus four a c जो होता है वो ग्रेटर देन जीरो होता है। देखिए यहाँ पे दो डिस्टिंक्ट जगह पे कट कर रहा है, तो यहाँ पे जो रियल रूट आता है तो b square minus four a c greater than zero होता है। तो जब ये ग्रेटर देन जीरो आ रहा है तो इसका भी साइन होगा जो क्या होगा, पॉजिटिव ही होगा। तो इस तरीके से question number thirty seven, the graph of the polynomial f of x equal to a x square plus b x plus c is shown in the figure. यहाँ पे देखिए फिगर में शो कर रखा है, तो वो रहा write the value of b square minus four a c and the number of real zeros of f of x. कहता है b square minus four a c का वैल्यू क्या आएगा और कितना रियल जीरो आएगा। तो यहाँ पे आप ग्राफ देख रहे हैं कि ये टच करते हुए निकल गया है, यानी इस स्थिति में इसका जो b square minus four a c आता था वो इक्वल टू जीरो आता था। यहाँ पे b square minus four a c equal to zero आता था, और इस केस में यहाँ पे दो रियल रूट आता है और दोनों इक्वल आता है, तो यहाँ पे हो जाएगा two real roots, two real zeros, यही इसका आंसर हो जाएगा। जैसे देखिए यहाँ पे ये वाले केस में देखिए ऊपर की ओर टच करते हुए निकल गया, ये नीचे की ओर टच करते हुए निकल गया, तो इसमें कितना रूट आता था, टू इक्वल और रियल रूट आता था। तो यहाँ पे भी वही काम हुआ और b square minus four a c zero के इक्वल होता था। तो यहाँ पे हमसे पूछा था कि b square minus four a c का वैल्यू बताइए, तो ये जीरो के इक्वल होगा और नंबर ऑफ रियल रूट कितना होगा, तो इसका रियल रूट दो होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट करा इस question number thirty six write the sign of c. यहाँ देखिए फिगर हम ड्रा कर रखे हैं थर्टी सिक्स का, इसमें बोला है कि सी का साइन क्या होगा, पॉजिटिव निगेटिव जो भी रहे। तो यहाँ पे देखिए ये जो ग्राफ है y equal to f of x, ये बाई एक्सिस को टच कर रहा है और आपको पता है कि बाई एक्सिस पे एक्स जीरो होता है, तो यहाँ पे लिखिए at y axis x equal to zero, और ये f of x equal to है a x square plus b x plus c. ये x square plus b x plus c का ग्राफ है। क्वेश्चन नंबर 36 में आप देखिए, और यहाँ पे एक्स जीरो है तो एक्स का जगह जीरो पुट करिए, और आपको बताया था कि ये जो फंक्शन एफ ऑफ एक्स है इसको बाई भी लेट किया जाता है, तो ये हो जाएगा बाई इक्वल टू, यहाँ पे जीरो पुट करिए तो zero plus zero plus c, तो ये हो जाएगा बाई इक्वल टू सी। अब देखिए बाई को ये पॉजिटिव डायरेक्शन में कट किया है, तो जब पॉजिटिव डायरेक्शन में कट करेगा तो बाई का जो वैल्यू आएगा वो जीरो से बड़ा आएगा, और चूंकि बाई इक्वल है सी को तो यहाँ पे सी पुट करिए तो सी का ये वैल्यू जीरो से बड़ा आ जाएगा, मतलब सी का जो साइन होगा वो पॉजिटिव होगा। क्वेश्चन नंबर 39 कहता है in question number 37 write the sign of c. Question number 37 में सी का साइन बताइए। तो ये देखिए 37 का ये ग्राफ है, और यहाँ पे देखिए जो ग्राफ है एफ ऑफ एक्स ये बाई एक्सिस को निगेटिव डायरेक्शन में टच किया है यहाँ पे, तो ये हो जाएगा f of x equal to x square plus b x plus c, और ये बाई एक्सिस को टच करा तो आपको पता है बाई एक्सिस पे एक्स क्या होता है, जीरो होता है, तो इसमें जीरो पुट करिए और एफ ऑफ एक्स को बाई लेट करिए तो बाई इक्वल टू यहाँ पे जीरो करिएगा तो zero plus zero plus c, तो ये हो जाएगा बाई इक्वल टू सी। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि बाई को निगेटिव डायरेक्शन में टच किया, मतलब बाई का वैल्यू निगेटिव होगा यहाँ पे, तो निगेटिव होगा मतलब जीरो से छोटा, तो बाई लेस देन जीरो, और बाई इक्वल है सी के, तो यहाँ पे सी पुट करिए तो सी भी लेस देन जीरो, मतलब सी का जो साइन आएगा वो निगेटिव हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 40 करा state division algorithm for polynomial. तो ये तो आपको पता ही है, जैसे पॉलिनोमियल के टर्म में यहाँ पे होता है पी ऑफ एक्स, यहाँ पे होता है जी ऑफ एक्स, यहाँ पे क्वासेंट क्यू ऑफ एक्स और नीचे रिमाइंडर आर ऑफ एक्स। तो इसको यही बोलेगा dividend equal to divisor into quotient plus remainder, तो ये हो जाएगा P of x equal to g of x into Q of x plus R of x. Question number 41 करा give an example of polynomial f of x, g of x, q of x and r of x satisfying f of x equal to g of x into q of x plus r of x where degree of remainder equal to 0। करा कि ये f of x, g of x, q of x और आर ऑफ एक्स, इसका एक एग्जाम्पल दीजिए ताकि इसमें पुट करने के बाद एल एच एस और आर एच एस आपस में इक्वल आना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए डिग्री दे रखा है, degree of r of x ये दे रखा है 0, तो यहाँ से आप जी ऑफ एक्स का डिग्री निकाल सकते हैं, degree of g of x. यहाँ पे देखिए क्या होगा जी ऑफ एक्स का डिग्री, जैसे आपको पता है कि जो रिमाइंडर होता है वो greater than equal to zero होता है और less than g of x होता है, तो ये हो जाएगा remainder greater than equal to zero और लेस देन। यहाँ पे बताइए रिमाइंडर का एक ही वैल्यू पॉसिबल है, सिर्फ और सिर्फ जीरो, तो यहाँ पे क्या आएगा जी ऑफ एक्स की जगह वन आएगा, अगर जी ऑफ एक्स की जगह वन रहेगा तभी तो रिमाइंडर का सिर्फ और सिर्फ, आप खुद बताइए, अगर जी ऑफ एक्स का वैल्यू वन है तो रिमाइंडर का वैल्यू क्या होगा, सिर्फ जीरो होगा। वन से छोटा लेना है तो जीरो ही तो सिर्फ लीजिएगा। और यहाँ पे भी बोला कि जो रिमाइंडर का डिग्री होगा वो जीरो होना चाहिए। डैट मीन्स यहाँ पे जी ऑफ एक्स की जगह वन पुट करना होगा। यदि आप टू पुट कर दीजिएगा तो रिमाइंडर का वैल्यू जीरो भी हो जाएगा और वन भी हो जाएगा, दो पॉसिबल वैल्यू आ जाएगा। जबकि यहाँ पे बोला है सिर्फ और सिर्फ जीरो होना चाहिए, तो आप टू पुट नहीं कर सकते हैं। तो जब भी होगा तो जी ऑफ एक्स वन ही होगा। तो यहाँ से जी ऑफ एक्स का डिग्री वन आ गया। अब यदि मान लीजिए if we take degree of f of x, अगर आप एफ ऑफ एक्स का डिग्री थ्री ले लेते हैं, आप कुछ भी ले सकते हैं, थ्री फोर फाइव सिक्स, अपने मन से कुछ भी ले लीजिए। मान लीजिए हम एफ ऑफ एक्स का डिग्री थ्री ले लिए, तो यहाँ से आप बताइए क्यू ऑफ एक्स का डिग्री क्या आएगा, क्वासेंट का degree of q of x. तो ये आपको बताया था कि क्यू ऑफ एक्स का डिग्री कैसे निकालते हैं, तो एफ ऑफ एक्स के डिग्री में से जी ऑफ एक्स के डिग्री को माइनस कर दीजिए, तो ये हो जाएगा थ्री माइनस वन, तो ये आ जाएगा टू। तो यहाँ से हम देख रहे हैं कि सबका डिग्री हमको पता चल गया। अब सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल हमको लिखना है। तो सबसे पहले आप लिखिए f of x equal to, यहाँ अपने मन से थ्री डिग्री वाला पॉलिनोमियल कुछ भी लिख लीजिए। तो यहाँ हम लिख लेते हैं x cube plus three x square plus two x plus one, इस तरीके से। और इसको डिवाइड करना जी ऑफ एक्स से, और जी ऑफ एक्स का डिग्री क्या है, वन है। तो यहाँ पे आप लीनियर पॉलिनोमियल कुछ भी लिखिए अपने मन से। हम यहाँ पे लिख लेते हैं एक्स प्लस वन। अब आया बारी क्वासेंट का और रिमाइंडर का। तो यहाँ पे क्वासेंट और रिमाइंडर अपने मन से कुछ भी नहीं लिख सकते हैं। आप क्या करिएगा कि साइड में इसको डिवाइड कर लीजिए एक्स प्लस वन से, x cube plus three x square plus two x plus one में। यहाँ पे डिवाइड लगाइए तो एक्स स्क्वायर बार में लगेगा, तो ये आएगा एक्स क्यूब और यहाँ पे एक्स स्क्वायर, तो ये माइनस हो जाएगा, ये भी माइनस, ये कटेगा थ्री माइनस वन, तो ये हो जाएगा two x square plus two x plus one. अब लगाइए टू एक्स बार में, ये हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर और प्लस टू एक्स, तो यहाँ पे माइनस, यहाँ पे माइनस, ये भी कटेगा, ये भी कटेगा, बच जाएगा वन। अब तो लगेगा नहीं, तो यहाँ से आपका आ गया quotient x square plus two x, remainder आ गया वन। तो इसको यहाँ पे नोट करिए, ये हो जाएगा x square plus two x remainder one. अब आप इस वाले टर्म सारे को अगर इसमें पुट करिएगा, ये जो दे रखा था f of x equal to g of x into q of x plus r of x, तो ये बिल्कुल इसको सेटिस्फाई करेगा, तो यही आपका आंसर हो जाएगा।